Good morning students, it's my pleasure to welcome you in our online classes, so it's math class, let's start it Students, today we will discuss chapter 3, subtraction Chapter 3, subtraction, as you know, subtraction क्या होती है तो हम यहाँ पार 2 digit numbers जो हैं, वो subtraction के, वो solve करेंगे हमारे पास subtraction का sign है तो ऐसे जो हमारे पास 1st में है, हमारे पास 5 है 2, 3, 4, 5 और हमें minus क्या करना है, 4 1, 2, 3, 4 तो हमारे पास कितने left हुए, only 1 तो यहाँ पर हमारे पास है 2 तो हमें एक subtract करना है और कितने बचे मेरे पास, 1 तो यह जो हमारे पास left सामे हो, आपको खुद solve करनी है So students, now we discuss exercise 3.1 Exercise 3.1 यहाँ पर हमारे पास है subtract the smaller number from the bigger number हमें जो smaller number है, वो bigger number में से subtract करना है तो यहाँ पर हमें 10s और 1s की form में खुद write करना है तो हम सबसे पहले कौन सा number write करेंगे? bigger 66 और 78 में कौन सा number bigger है? जो है वो रहते हैं 2 नेक्स हमारे पास 7-6 तो हमारे पास कितने रहे गए? only 1 तो हमें यहाँ पर जो bigger number है उसमें से smaller number को subtract करना है हमें खुद write करना है कि सबसे पहले bigger number कौन सा आएगा और smaller number कौन सा आएगा तो ऐसे आपको जो left सामें वो solve करनी है तो next हमारे पास है subtractive following one has been done for you हमें यहाँ पर अब एक किस दिये गए हैं उनको हमें जो beads हैं उनको count करकर minus के जो sum हैं वो solve करनी है तो first जो हमारे लिए solve है तो हम second sum solve करेंगे यहाँ पर हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 जो है वो once के place में beads है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 पर है 9 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5 तो हमें इनको subtraction इनकी करनी है 8 में से 7 जो है जो ones के place में है हम पहले वो subtract करेंगे जो ones के place में 8 में से 7 जो subtract करेंगे तो कितने हैं हमारे पास 1 तो हम यहाँ पर 1 जो है वो bead भी बनाना है Next हमारे पास 10 के place में है 9 और 5 9 में से हम 5 सब्रक्ट करेंगे तो कितने बचे हमारे पास 4 तो यहाँ पर हम 4 जो है वो beads बनाएंगे 1, 2, 3, 4 तो हमने समझू है वो सब्रक्ट कर लिए ऐसे जो हमारे पास जो 1 सम लेफ्ट है वो आपको खुद सब्रक्ट करने है Thank you students for watching Please turn your work properly Once again thank you